आज आउसी अपनी आत्मावाँ दे सारदे बारे परमिशुर दे वचना नू सांजा करिए विश्वाज दे राते चल दे हुए असी बहुत सारे लोका नू आत्मादिया चीजा नू छड़के सिर्फ अपने शारिक अते दिखन वाले जीवन जियौन विच रुजे देख सकते हाँ हलाकि सानू पहला इस अमजन दी जरूरत है कि साड़े जीवन दा सार की है जेकर असी आत्मादे मामले ते त्यान ना देए अते सिर्फ शारिक चीजा नू देखिए तस अनू परमिश्वते विश्वास करन विच मुश्कल आवेगी उस मामले विच असी सोच सक्दे हाँ पामेही रसूला ने परमिश्वते विश्वास किता से पर ओ, उस तरह न दे जुलम तो क्यो गुजरे इस तरह क्यो है कि जो लोग परमिश्वत ते विश्वास कर दे हैं उन्ना नूँ मुश्कला विच पाया जानदा है जेकर असी आत्मा दे बारे जाने बिना अपने तीसरी आयामी नजरिये नाल सिरफ इस ही दुनिया नूँ दिख्ये तासे परमिश्वन नूँ समझ नहीं सक्दे अते नाही उन्ना दी योजना नूँ मैसूस कर सक्दे हैं इस मामले विच जेकर साड़े ते अचानो कोई मुसीबत आ जावे तासे अपना विश्वास चढ़ सक्दे हैं अते यहुदा इस करूती दे वांग परमिश्वन नू छड़ के संसारिक जीवन विच पैस सक्दे हैं इस तरान दे तरस परेहालात साड़े नाल कदी नहीं होने चाहिदे परमिश्वर तर्ती ते आये अते मनुख जाती दी मुक्ती दे लई सलीब चुकी अते अपनिया बहां विच साड़ी अगवाई किती सानु आत्मावादी दुनिया दा एहसास कराऊं दे लई जो एक असली अते अर्थपून दुनिया है परमिश्वर खुदाए अते लोकानु बाइबल दिया चाठ केताबा पड़ाऊं दे लई अपने नभीवी पे जे जे करसी आत्मा दे बारे नहीं जान दे तासी सोचांगे मेंनू इस गाल्दी परवा नहीं है कि अरादना दे दिन शनिवार है जा एतवार किसे वी दिन अरादना करन विचिकी समस्या है क्रिस्मिस मनाउं दे बारे की दुनिया नू इस दा पूरा आनंद मिलदा है पसा चड़न विचिकी गलत है सबत नू चड़न विचिकी गलत है मनुक संसारिक चीजानू तुरंत महसूस कर सकदे है पर अपने संसारिक नजरिये नाल आत्मिक आशिशानू तुरंत महसूस नहीं कर सकदे इसलिए ओ शब्दानों नहीं समझ सकते आज वी परमिश्वने सानू परपूर आशिद दिती है परमिश्वने सानू पवितर आत्मा प्रदान कीता है ताँ आवसी आज फिर एक वार आत्मा दे बारे पता करिए कदी कदी लोकाने मान वीचे ऐ सवाल होंदे हैं की विश्वास दे पुरिख्यानों पुख प्यास अते उनताली कोड़े खान दे जुलम दा दुख क्यों सेना प्या उन्ना दे कोले इस तरह प्रशन होंदा कारण ए है कि आत्मिक दुनिया उन्हादी आखा तो दिखाई नहीं दि विश्वासियां अते अविश्वासियां दे विचदा फरक ए है कि विश्वासि आत्मिक दुनिया दे वल पाईदे रेंदे हन क्योंकि ओ इसनों देख सक्दे हन अते अविश्वासी लोग तर्ती ते दुख चुक दे हुए सिरफ जियोंदे रहन दी कोशिश कर दे हन क्योंकि ओह नाता आत्मिक दुनिया नू देख सक दे हन अते नाही आत्मा दी मौजूदगी नू जान सक दे हन प्रसेद राइने तिक शक्षियता माहन वकील, माहन प्रोफेसर, फिलोस्फर, नायक दुनिया विच अंगिनत लोग हन पर जे करोन तो पुछया जावे कि तुसी अपने सारे पिछले दिना तो संतुष्ट हो ओ केंदे हन नहीं तर्ती ते रहन वाले सारे लोग संतुष्ट ना होके बस अपनिया पुमिकावानू अदा कर रहे हैं मैं भी अपनी पुमिका अदा कर रहे हैं अते तुसी अपनिया पुमिका अदा कर रहे हूं है ना दुनिया विच सारे लोग का विचो कंगाल कंगाल दि पुमिका अदा कर रहे हैं राजा राजे दी पूमिका अदा कार रहा है, राष्ट्रपती राष्ट्रपती दी पूमिका अदा कार रहा है, क्रेलू औरता, क्रेलू औरता दी पूमिका अते पती पती दी पूमिका अदा कार रहा है, साथे विचो हर एक सिरफ सानू दित्ती गई पूमिका अदा कार रहा फिर जदो एस सारा नाटक खतम हो जावेगा तत असी सारे अपने मूल जीवन विच वापस मुड़ जावांगे कदी-कदी असी सोच सद्दे हां मेनू ओ पुमिका पसांद हैं मैं राजय दे मुकुटनू तारन करेके महान वड्याई विच जियोना चांदा हैं असी सारे अपनी मूल दुनिया आते अपनी मूल दुनिया आते अपनी मूल जीवन खतम हो जावेगा असी सारे उस दुनिया विच मुड़ जावांगे जितो असी आएसी असी सारे अपनी मूल दुनिया आते अपनी मूल आलात विच मुड़ जावांगे सारे लोगो आउ असी ना सरफ संसारिक जीवन ते अनकेंदरित करिये बलकि अननत दुनिया अर्था साड़ी मूल दुनिया दे वल देखिये जिते पविक विच असी जामांगे जेकर लोग आत्मिक दुनिया नू मैसूस करन तद ओ कदी भी संसारिक जीवन नाल बनने नहीं रहनगे अते संसारिक लालच नाल बनने ना रहनगे जदो येशु 2000 सा पहला तर्तिती आये सी ता उनने कहा सी संसारिक चीजा विच बहुँ जदा उच्छा आते शक्ती ना पाओ जो जल्दी ही गायब हो जान गिया आओ असी लोग का अध्याई 12 ते जाईए आते पता करिये कि साधी मूल दुनिया की है लोग का अध्याई 12 वच्छन 16 विच्छ लिख्या है ता उसने उनननों एक द्रिष्टान देखे किया कि किसी तन्वांदा खेत बहुत फल्या अते उसने अपने मन विच्छ सोच के किया पाई मैं की करा जो मेरे कोई था नहीं जिते अपनी पैदावार नों जमा रखा ता उस आख्या मैं एक करांगा मैं अपने कोठ्यान उठा के अग्ये नालो वड्डे बनावांगा अर उते अपना सारा अन अते अपना तन जमा करांगा अते मैं अपनी जान वाखांगा हे जान, बहुत वरियां दे लई तेरे कुल तान, बाला रख्या प्या है सुखी रहो, खापी अते मौजमान पर परमेशों ने उन वाक्या हे नदान आई दी रात तेरी जानते तो मंगन गे फिर जड़ियां चीजां ते तियार कितीयां ओ किदियां होन गियां एहो जिया ओ है जो अपने ले तान जोड़दा पर परमेशों दे अगे तानवान नहीं है कि उजदे जीवन दा सार उजदी आत्मा विच है उसनों सरफ संसारिक चीजां विच दिल चस्पी सी इसलए येशु ने कहा हे मुर्ख एहे एक नाटक विच उजदी पुमिका तो इलावा होर कुज नहीं सी पर उसने इसनों अपनी खुदी चीज मननी जेकर ए उजदा खुदा होंदा ता उजदा होना सी है ना एक कहवत है असी दुनिया विच नंगे आउंदे हां अते नंगे ही चले जांदे हां सिकंदर महार ने अपनी अंतम इच्छा छड़ी कि जदो ओ मर जावे ता उजदा हाथ तबू तो बाहर रख्या जावे तद उसने अपना हाथ तबू तो बाहर कड़न दे लई क्यों किया इस तरह लग रहा सी कि ओ पूरी दुनिया ते राज कर सक्दा है अते उसनों अपनी जाइदार दे रूप विच ले सक्दा है पर अंत विच जो रह गया सी ओ हो उजदा खाली हाथ सी ओ सबक देन लई कि मर दे समय लोग कुझ नहीं ले जा सक्दे उसने इस तरह दी अंतम इच्छा चड़ी ए ते वी लिख्या है हे मूर्ख आई दी रा तेरी जानते तो मंगन गे फिर जड़ियां चीज़ा ते त्यार कीती हैं ओहू की दियां होन गियां तनवन मनुख ने खुद ही सोचया पाई मैं की करा जो मेरे कोई था नहीं जिते अपनी पैदावार नू जमा रखा मैं अपने कोठियां नू टा के अगे नालो वड़े बनावांगा और उते अपना सारा अन अते अपना तान जमा करांगा क्योंकि मेरे कोल बहुत वर्यां दे ले तान बाड़ा रख्या प्या है सुखी रहो खापी अते मौजमान तनवन मनुकने अपनी आत्मा दे बारे थोड़ा भी नहीं सोचया सी एए पहला कारण है की येशू ने उसनू मूर क्या कि तनवन मनुकनो एशस नहीं सी कि ये किसे दिन उस दी आत्मा उस तो ले ले जावेगी तीसरा कारण एए है कि ओहो आत्मिक दुनिया दे लई, कि ते बिना जिस दी उस दो त्यारी करनी चाहिए दी है सिरफ तरती ते खुशी देन वालियां चीज़ां दी त्यारी करते हुए अपना जीवन बिता रहा सी तई येशु ने द्रिश्टांत विच केहा इस आजदी रा तेरी जान ते थो मंगणगे ते थो मंगणगे नू वापस बुलावन विच बदले आ जा सक्दा है, है ना इसलई आजदा से लेख है, अचानक तो वापस बुलावना कि होवेगा जेकर निर्देशक कहे तोहड़ी एक्टिंग इन्ही खराब है कि आज तोहड़ा आखरी दिन है, होन तो कोई होर पुमिका निबावेगा इसलई तोहनों इसनों आज ही कतम करना चाहिदा है, तथ एक्टर नों अपनी पुमिका विच अपनी सारी शक्ती लगा देन दे बावजूद छड़ना पैंदा है इसलई येशू सानों एक बुद्धी मन व्यक्ती होन दे लई केंदे हन, जो सारी चीजा नों पहला तो तियार करदा है ता जो असी अचानक वापस बुलाए जानते, शर्मिन्दा ना हो ये सानों सार्या नों वापस बुलाया जावेगा, सिर्फ वापस बुलाया जान दे लई तरीके अलग हन, कोई युद नाल, कोई बिमारी नाल, अते कोई दुरकटना नाल इस दुनिया विचे पैदा होई सारे लोग उस कड़ीदा सामना जरूर करणगे, जोद परमिश्वर उन्ना नों वापस बुलाऊंगे, उस समय कुछ लोग हैरान होंगे, अते कुछ लोग खुशी मना सक्दे हन, कुछ इस विचारना खुश होंगे, कि आखरकार मैं उस श आउंदा है, तद उसनु कहो कि मैं उस देना नहीं जा सक्दा, क्योंकि मेरे हंकारनों साट पहुंची सी, मैं एक पौप गाने दे इस तरहां दे बोल सुने, एक होर गीत दे बोल केंदे हन, उसनु कहो कि मेरे जानदा समा नहीं आया है, असलियत विच असी इस तरहां दे ह पर जेकर ओ आपनी आत्मामा दे लई तियारी नहीं कर दे ता ए सारे मूर्ख हन। पर साड़े सारे सियोंदे मेंबर जो पूरी दुनिया विच सबत मनाऊंदे हन। असल विच तानहान। कि हुन तुसी सारियां चीजानू तियार नहीं कर रहें। पावे ही दुनिया त्यारी नहीं कर रहें। पर हर दिन असी उस दी त्यारी कर रहे हैं। जो साड़े जीवन दा सार है। रसूल पॉलुस ने इबरानिया दे अध्याए 9 विच येशु दे शब्दा नू इस प्रकार दर्ज कीता है। आओ असी इबरानिया अध्याए 9 वचन सत्ताई देखिए। अते जीवन मनुका ले एक वार मरना ठहराया होया है। अते ओधे पिछो न्याय हुन्दा है। दूसरे शब्दा में चे मनुको वापस बुलाये जान दे लई न्यूकत है। अते जीवन मनुका ले एक वार मरना ठहराया होया है। अते ओधे पिछो न्याय हुन्दा है। तिवे मसी भी बाले आंदे पापा नू चुक्कल ले एक को ही वार चड़ाया गया। अते उनना उते जड़े उन उडिक दे हन। पाप दे काम तो अड होके मुक्ती लई दुई वार परगट हुएगा। मनुक दा वापस बुलाये जाना अते उस दे बाद न्यायों दा होना न्यूकत है। मैं तव ए रगदा है कि लोकांदे ले नर्क विच जान जा स्वर्ग दे राज विच जान दा न्याओं बाकी है। इस समय असे अपने पविखदी दुणिया स्वर्ग दे राज दी तेयारी दे लेई कोशिश कर रहे हा। हुन आत्मिक दुनिया विच परमिश्व साड़े लेई की तेयार कर रहे हन। ओ जल्दी ही साड़े मुडन दी उडी कर दे हुए साड़े रहन दी जगा सदीपक विरासत अते शाही जाजग दे ओदे दी तेयारी कर रहे हन। तरती ते नाटक खतम हों ते जल्दी ना लाओ। मैं हुन तो हाड़े ले एक मुकूट रख रहा हां जो स्वर्ग विच कदी नहीं मिटेगा। सानू एहे याद रखना चाहिदा है पर तो हाड़े विचो कुझ सोच दे हन क्योंकि इस साल मेरी उमर एक होर साल वाद गई है ताकि मैं बेकार हो रहां मेनू नहीं पता कि इस तरह क्यों सोच दे हन ए संसारिक लोकां दे सोचंदा तरीका है असी सियोंदी संताना जेकर अ परमेशों दे त्यार किते स्वर्ग दे राय दे बारे सोचिए तद किनी खोशी दी गाल है साड़ी उमर जिन्नी वादी है स्वर्ग दर आज उन्ना ही नेड़े आउंदा है कि तुसी सेमत नहीं हो असी जल्दी ही परमेशों ना मिलांगे किनने उत्साहा दी गाल है जिकर परमिश्वर जल्दी सानू वापस बुलाऊंदें तस्वर्गे दर्वाजे व्यापक रूपना खुलनगे जदो असी दर्वाजे तो परवेश करांगे ता हजारा अते लखा स्वरगदूद एक कैंदे होई साध्या स्वागत करंगे तुसी विश्वास बनाके रखन दे ले बहुत मैनत किती है रसूल पॉलूस ने हमेशा उस द्रिश्दे बारे सोच के उत्सानाल कम किता सारे जुलम अते परिक्या रसूल पॉलूस दे विश्वास नू पर बावित नहीं कर सके सानू भी उसे राते चलना चाहिदा है पर जदो परमिश्वत विश्वास ना करनवाले लोका नू वापस बुलाया जानदा है उह डारनल कम जान दे हन अते मौत तो डार दे हन क्योंकि उह जान दे हन कि उन्ना नू सजा दित्ती जावेगी साड़े बारे विच की है जदो परमिश्व सान नू वापस बुलाऊंगे तासी किन्ने खुश होँआंगे असी सियोंदिया संताना नू बहुत खुशी होवेगी जदो परमिश्व सान नू वापस बुलाऊंगे क्योंकि असी विश्वास वेचां कि नहीं खुशी दिगाल है जदो परमिश्वार मनुक जाती नूँ वापस बुलाऊं दे हैं तथ परमिश्वदियां संताना अते अव विश्वासियां दे विच्छे फरक हुंदा है इसलिए असी सारी तर्थिते त्यारी कर रहे हैं असी परमिश्वदिय संतान बनन दे हक दे नाल जीवन जी रहे हैं जिनना लोका ने आत्मा दे बारे नहीं सोचा है ओ सारे मुरक लोक हैं क्योंकि ओपरमिश्वर्दे अचानक बुलाये जान दे ले, तियार नहीं होयान। जदो ओबिना किसे तियारी दे अचानक उस कडीदा सामना कर दे हन। ता ओशेर रोंदे अते चीक दे हन। सारे लोगों परमिश्वते विश्वास करके जीवन जेवना किना तान है जे कर आत्मिक दुनिया नहीं है ता एक अलग गल होवेगी हलाकि आत्मिक दुनिया दी पक्का ही मौझूद की है सानू इस गालते पूरी तरह न विश्वास करना चाहिद है कि ओ दुनिया पक्की तरह नहीं मौझूद है विश्वासिया ते है विश्वासिया दोना नू परमिश्व द्वारा वापस बुलाया जावेगा पर उनना दे नतीजे विच मान फरक है किरपा इस नू त्यानविच रखो इस साल आव असी तरती दे थोड़ी खुशी जा बर्बादी नाल कदी भी नाडो लिए पर बस उस रहाते चलिए जिस्ते पिता आते माताई स्वरिक दे राय देवाल चल रहे हैं पर काईदी पोती अध्याई भी वचन ग्यारा फिर में एक वड़ा आते चिट्टा सिंगासना आते उनू जेड़ा उसोते विराजमान सी विख्या जिदे समने उ तरती आते आकाश नास गए आते उन्ना देले कोई थान ना मिल्या आते वचन बारा आते में मुर्दयानू की वड़े की छोटे इस तरती ते जदो लोग मर्दयान ता आसी उन्ना नू मरे दे रूविच ब्यान कर देया पर आत्मा मर्दी नहीं है आते में मुर्दयानू मतलब आत्मावनू किथे खड़े होई देख्या ओहो सब सिंगासन दे समने एक खड़े है आते एक होर पोथी जेड़ी जीवन दी पोथी है आते मुर्दयान दा की किता गया न्याओ पोथीयां विच लिखिया होई या गल्ला तो उन्ना दिया करनिया दे अनुसर किता गया आते जीवें मनुखा ले एक वर मरना ठेराया होया है आते ओदे पिछो की न्याओ हुंदा है इते आत्मावा न्याओ की ते जान दे लई खड़िया है सुर्गे जीव जो थोड़े समय दे लई एक नाटक करन दे लई इस तरती ते आय सी ओ अपने असली जीवन आत्मावा दे जीवन विच वापस चले जान दे है आओ असी फिर तो वचन बारा पढ़िये अते मैं मुर्दयानों की वड़े की छोटे सिंगासन दे अग्ये खलोते आं विख्या अते पोतियां खोली गईयां अते एक ओर पोती जड़ी जीवन दी पोती है खोली गई अते मुर्दयान दा न्याओ पोतियां विच लिखियां होई यां गल्लातों उन्ना दियां करनियां दे अनुसार कीता गया अते समुंदर ने ओ मुर्दय जड़े ओदे विच सन मोड़ देते अते काल अते पताल ने ओ मुर्दे जड़े उन्ना विच सन मोड़ देते एथे मरे हुए ओ अन जिन्ना नू अचानक बुलाया जानदा है अते हरे एक दा न्याओ ओ दिया करनिया अनुसार किता गया ज्यादा तर लोका ने अते उन्ना दे कम्मा दे अनुसार उन्ना दे न्याओ किता जानदा सी वचन चौदा ता काल अते पताल अगदी चील विच सुटे गए एहे दुई मौत है अर्थात अगदी चील अते जे कोई जीवन दी पोथी विच लिख्या होया नालबा ता ओ अगदी चील विच सुटे गए एहे किन्ना अद्बुद है कि तो आड़ा नाम जीवन दी पुस्तक विच लिख्या होया है परमिश्वर ने सानु जीवन दी पुस्तक विच सड़े नाम लिख्ये जान दे लई बब्तिस्मा दा एक नियम दित्ता इस तो पहला कि एक होर आत्मा अगदी चील विच परवेश करे सानु प्रचार करना चाहिदा अते लोकानु आत्मिक दुनिया दे बारे जानन देना चाहिदा है ता जो ओना दे नाम वी जीवन दी पुस्तक विच लिख्ये जा सकन नहीं ता उना दा की होवेगा एही कहनदा है जिसके सेदा नाम जीवन दी पुस्तक विच लिख्या होया ना मिला ओ अगदी चील विच पाया गया लोकानु जानन देन दे ले की पविक विच की होवेगा परमेश्व ने यहुंडा नो ए प्रकाशन दिखाया है ना परमेश्व ने कहा आज दी रात तेरी जानते थो मंगणगे फे जेडियां चीज़ां ते तयार कितीयां ओ की दियां होण गिया पर आवो आते पैणो तर्तिते साड़ा शर्रिक जीवन वी जरूरी है पर अपने आत्मिक जीवन दी अनक्याली कर दे हुए तर्तिते शर्रिक जीवन दा अनद लेना गलत है पिताने सानू एक सिख्या देती मूर्क सिरफ वरतमान दे बारे सोच दे हन पर बुद्धी मान पवेक दे बारे सोच दे हन एक बार फिर मैं तुहाननू एही कहना चाऊंदा कि तुसी अपने पविक आत्मिक दुनिया नू पहला तो जान लवो अते उस दी त्यारी करो ए लिक्या है जिनना लोकान दा नाम जीवन दी पुस्तक विच लिक्या होया ना मिलया उनानू आगदी चीलवी चीलव पाया जावेगा फिर इबरानी अध्या नो वचन सताई दे अनुसार लोकानू सब्तो जादा किस दी जरूरत है ओहू मसी है मसी बहुत सारे लोकान दे पापानू चुककन दे लेई एक वार बलिदान होय अते जो लोक ओनानू उडीख दे हन ओना दी मुक्ती दे लई दूसरी वार दिखाई देणगे है ना ओहू किस दे लई दूसरी बार दिखाई देणगे जो ओना दी उडीख कार रहे हन एक चूचा एक अले अपने अंडे नू तोड़के नवे जीवन वी जनम नहीं ले सकदा एक चूचा खुद तो इस तरह नहीं कर सकदा तद ओह अंडे तो बार ओंदा समा होंते मा मुर्गी नू एक संकेत दिन्दा है ओह अंडे दे छिल्लड नू मारदा है जिवे क्यों कैंदा होवे मा मैं बाहर आऊंदे ले त्यार हा तद मा मुर्गी इसनू सुन्दी है अते अंडे दे छिल्लड ते सुराक कर दिन्दी है इस तरह सानूवी एक की समय विच अंदर अते बाहर दोना पासे एक ता ते सत्पामना विच कम करना चाहिदा है इब्रानी अध्याई नौ दे अनुसार जदो तक मसी दूसरी वार इस तरती ते नहीं आउंदे असी खुद अपने आप मुक्ती प्राप्त नहीं कर सकदे इसले बाइबल कैंदी है कि ओ दूसरी वार उन्ना लोकानू मुक्ती देन दे लें दिखाई देन गे जो उन्ना नू उडीक दे हन ओ ही वचन ये शाय अध्याई पची वचन नौ विच मिलदा है असी ओधी उडीक दे साँ असी ओधी मुक्ती विच खुशी मनाईए अते अनन्द करिए जदो तक ओ नहीं आउंदे सानू सारयानू अपने आप तो सही रा नहीं लब सकदा क्योंकि असी परमिश्वदे अचानक वापस बुलाए जान दे लें एक बुद्धी मन हल लब्बन विच शक्ती ही न ता बाइबल कैंदी है कि ओ अन्तिम दिना विच इस तरतीते आऊंगे अते सानू सिखाऊंगे आओ असी मीक का अध्याय चार दिखे अध्याय चार वचन एक आखरी दिना विच अन्तिम यूग विच ये होवेगा कि यह वादे पवंदा परबत पहाड़ा दे सिर्थे काइम किता जावेगा अते ओ पहाड़ियां तो उच्चा किता जावेगा अते उमता उस दिवाल वगण गिया बहतियां कोमा आऊंगिया अते आखण गिया आऊ असी यह वादे परबत उत्ते याकूब दे परमिश्व दे पवन्नू चड़िये पही ओ सानू की? अपने राविखावे सानू सिखाऊंदे लेई ओ खुद इस तर्थी ते आऊंगे अते असी की करांगे? ओ दे मारगा विच्च चलिये साढ़े कोल अचानक वापस भुलाए जानदा सामना करन दे लेई कोई रा नहीं सी इस करके मसी ने ना सिर्फ उन्ना लोकानू मुक्ती देन लेई जो उन्ना दी उडिक कर रहे हन बलकि सानू सिखाऊंदे लेई वी आऊंदा वाइदा किता उह सानू सुर्गे माता पसा सबद्दा दिन मुक्ती अते सदीपक जीवन दे बारे सिखाऊंगे सुर्गे शाही जाजक नू उस शांदार मुकुट नू पाउन वीचे काबिल होंदे लेई पई ओह सानू अपने रा विखावे अते असी ओदे मारगा वीच चलिये क्यो जो बेबस्ता कि तो सियोन तो निकलेगी अते यहवा दा बचन येरुशलम तो लोग काँ दे अचानक बुलाए जान तो पहला ओ तर्तिते आउनगे अते सानू सिकाउनगे ता जो असी आत्मिक दुनिया दा सुआगत कर सकीए अते इस दे लई तैयार रह सकीए सारी लोग को साडी पक्य रूपनाल आत्मावा हन इस दुनिया विचे साथ दिशंबलर साथ अरब लोग का विचो जादा तर लोग आत्मा दे मामले विचे इननी दिल्चस्पी नहीं रख दे इतो तक कि जो लोग परमेश्वते विश्वास करन दा दावा कर दे हन ओहो इस तरती दे मामले आनू आत्मा दे मामले तो जादा महत पूर्ण मान दे हन इस करके परमेश्वने सानू बाइबल विच परमेश्वते अचानक वापस बुलाऊं दा सामना करन दा सब तो बुद्धिमान तरीका एक कैंदे होए जानन देता कुझ ना वदाउना जा ना कुछ कटाउना बाईबल दे अंत विच परमेशों ने की केहा परकाश दीपोती अध्याई बाई वचन 18 विच परमेशों ने केहा बाईबल दे वचना विच कुझ वी ना वदाउना अते उस विचो कुझ वी ना कड़ना जदो असी इना 15 सारे मामलियां दे बारे विच आज एक वार फिर तो सोच देहा तद असी बेसा रहो के एक वार फिर तो उना नू मिलन दी इजाज़त देन देले पिता आते माताई दी प्रिशंसा, वड़े आई, आते स्तूती कर दे हां जिनना ने सियोन विचा के बबस्ता दी कोशना किती है आते मुक्ती विच साड़ी अगवाई किती है आऊ असी दूसरा थिमोतियस अध्याय चार वचन दो देखिए पई तू बचन दा प्रचार कर, वेले कुवेले उस विच लगया रहे पूरी तीरच आते सिख्याना चड़क दे, ताड़ना आते तगीत कर सानु लोकानों ए जानन देना चाहिदा है, जो परमिश्वने सानु सिखाया है क्योंकि लोग ए नहीं जान दे ओ गल्ती ना सोच दे हन, कि ओ दिखन वाली दुनिया ही असली दुनिया है साडेले असली जीवन की है, ओ ओ आत्मिक जीवन है परमिश्व चाउंदे हन कि आसी इसनु लगाता सिखाये अते प्रचार करिये वचन दो, पई तु वचन दा प्रचार कार, वेले को वेले उस्विच लग्या रहे पूरी तीरज आते सिख्या नाल चिडग दे, ताड़ना, अते तगीत कार क्यों जो ओ समा आवेगा, जदो ओ खरी सिख्या नू ना सैंगे पर कन्ना दी जलून दे कारण अपने विश्या दे अनुसार, अपने लई टेर सारे गुरू तारंगे अते सची आई तो कन्ना नू फेर के, क्या ली काणिया दी वाल फेरंगे पर तो सबनी गली सोचेत रही, दुख चली, प्रचारक दा काम करी, अपनी सेवकाई नू पूर्या करी क्यों जो हुन मैं अपने लऊ दा अर्ग देनु हुआ, अते मेरे कूच दा नगारा वज्जन लगा है मैं अच्छी लड़ाई लड़ चुका, मैं दोड मुका छड़ी, मैं नेचा दी साम किती है हुन तो की रख्या होया है, तरम्दा मुकुट मेरे लई रख्या होया है हुन परमिश्वर सियों दिये संताना दे लई मुकुट रख्देयान पौलूस उच्छाहत होंदे हुए तरम्दे मुकुट देवाल देख रहा सी जिसनू परमिश्वर ने उजदे लई रख्या सी उसने सोचया मैं तरम्दा मुकुट पाउंदा इंतजार नहीं कर सक्दा हाला कि परमिश्वर ने एक कैंदी हुए उसनू उजदा मिशन करन दे ले तर्थी ते चाठ देता कि तोहाडे कोल हुण वी एक मिशन है तोहाडे कोल बलाउंदे दिन तक हुण वी बहुत सारे दिन बचे हम इसलही पावे ही ओ ठांट अते पुखविच सी अते कश्णा ते जुल्मादा सामना किता पर ओ उस आत्मिक सदीपक दुनिया दे बारे सोचके जिसनू परमिश्वर उस दे ले तियार कार रही सी शक्ती प्राप्त कर सक्या उसने सदीपक दुनिया दे मुकुट दे वाल देख्या अते परमिश्व दे बारे सोचिया जिनना ने उस दे लेई मुकुट रख्या सी परमिश्व ने के हा मैं तो हडे लेई मुकुट पाउन दे लेई उडीक कर रहा हा उसने उस आज देनल मेनत ना दोड लगाई सारी लोगों परमिश्व दे विश्वास करना सबद दिन सर्फ चर्च विच ओना नहीं है पावे ही असी कदी-कदी गरीब हां अते अनेक मुश्कला अते परिख्यामादा समना करदे हां पर एह गल की साड़े कुल स्वर्गदा राज है सनु बहुत अराम दिन्दा है है ना साड़ा प्रचार करना खुशी दी टिकट सोंपन दे वांग है मैं प्रातना करदा हां कि खुशी वंडन दा कम तो हड़ा कम आते मेरा कम है आव असी सोचिए परमेश्वर ने मेरे लिए एक को मुकूट रख्या है मुकूट किनना शांदार हुएगा चदो पिता जी में नू मुकूट पौण गे ता में नू केमेदा लगेगा एई सोच के आव असी विश्वास दी दोड़ नू अन तक दोड़िये आव असी सियों दी संतान बनिये जो परमेश्वर तो बहुत पयार प्राप्त कर दी है इस दे दोड़ा मैं आईदे उपदेशनों खतम करना चाओंदा तो आड़ा बहुत बहुत तानवाद